बता दें कि हादसे में कई लोगों के घायल होने की खबर सामने आई है। कुछ लोग घायल हुए हैं, उन्हें अस्पताल रेफर किया गया है। एसपी की तरफ से ये जानकारी दी गई। तो वहीं मौके पर प्रशासन की टीम पहुंच चुकी है और जांच लगातार जारी है। आपको बताते चले कि इस फैक्ट्री को लेकर पहले भी कई बार शिकायत की गई, लेकिन शिकायत के बावजूद किसी तरह का सख्त संज्ञान नहीं लिया गया, कार्रवाई नहीं की गई, जिसके तहत आज नतीजा ये हुआ कि बड़ा हादसा देखने को मिला। हालांकि यहाँ पर साफ तौर पर नजर आ रहा है कि लापरवाही बरती गई है, जिसके चलते ये भीषण हादसा हुआ। कई मजदूरों के घायल होने की जानकारी सामने आई है। कई लोग घायल हुए हैं और सभी घायल लोगों को अस्पताल पहुंचाया गया है, उनका इलाज जारी है। लेकिन अब इस पर कार्रवाई क्या कुछ होगी, यहाँ पर ये हादसे के पीछे की वजह क्या कुछ बताई जा रही है, इसको भी देखने वाली बात है कि आखिर ये हादसा कैसे हुआ, ये बड़ा विस्फोट कैसे हुआ। बताया जा रहा है कि ये विस्फोट इतना भीषण था कि 70 किलोमीटर दूर तक इस हादसे की आवाज गूंजी। लोगों द्वारा बताया जा रहा है कि मानो उस दौरान बादल फटा हो, ऐसी आवाज आई और जब जानकारी जुटाई गई तो पता चला कि मौके पर भीषण विस्फोट हुआ है फैक्ट्री में। जुल्फिकार लगातार हमारे साथ ज्यादा जानकारी के साथ जुड़े हुए हैं। जुल्फिकार, आखिर क्या कुछ जानकारी फिलहाल की, फाइनल अपडेट?
ये जो जानकारी आ रही है कि जिला प्रशासन की टीम मौके पर पहुंची है और भी टीमों को पहुंचाया जा रहा है और जो फायर ब्रिगेड की टीम है उसको भी रवाना कर दिया गया है, क्योंकि जिस तरीके का बड़ा हादसा है और काफी दूर तक इसकी आवाज सुनाई दी गई और जो वीडियोस भी आए हैं तो दूर से ही लोगों ने बनाए हैं कि विस्फोट हुआ है, तो देखें कि कितनी ऊंचाई तक धुएं का गुबार है और आग की लपटें हैं।
हम्म
तो ये एक बहुत बड़ा हादसा है और इस हादसे में कई लोगों के कैजुअलिटी होने की बात निकल कर आ रही है। हालांकि जिला प्रशासन की तरफ से और पुलिस प्रशासन की तरफ से अभी इस बात की पुष्टि नहीं की गई है कि कितने लोग इसमें घायल हुए हैं। हालांकि ये जरूर है कि घटना की पुष्टि की है। कुछ देर पहले हमारी bemetara के एसपी रामकृष्ण साहू से बात हुई तो उनसे हमने जब पूछा तो उन्होंने बताया कि हादसे की उन्हें सूचना तो मिली है और घायल हैं उन्हें अस्पताल रेफर किया गया है और पूरी मौके पर पुलिस प्रशासन भी पहुंच रहा है और जो आसपास के जो थाने हैं वहाँ के जो पुलिसकर्मी हैं उनको वहाँ के वहाँ पहुंचे थे।
हम्म।
तो अभी की स्थिति है तो धीरे-धीरे स्थिति साफ होगी कि क्या स्थिति है, कितने लोगों को घायल हुए, कितना नुकसान हुआ है। लेकिन ये बात जरूर है कि जैसा कि हमारे सहयोगी bemetara से सुजीत शर्मा बता रहे थे कि इस फैक्ट्री की कई शिकायतें आती रही हैं कि जो मानक होते हैं, जो मापदंड होते हैं किसी भी बारूद फैक्ट्री को संचालित करने के लिए, उसका पालन नहीं किया जा रहा था।
हम्म। हम्म।
क्योंकि अक्सर हम देखते हैं कि जब भी इस तरीके की घटनाएं हो जाती हैं तो उसके बाद ये सब कई सवाल उठते हैं कि क्या जो मापदंड होते हैं किसी भी फैक्ट्री को संचालित करने के लिए वो पूरे किए जा रहे थे कि नहीं। और यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल ये उठता है क्योंकि बारूद की फैक्ट्री है और ये संवेदनशील पदार्थ होता है कि जहाँ पे अगर, अगर इस पर प्रोडक्शन हो रहा था कि पटाखे बनाए जा रहे थे या कोई और चीज के लिए इस बारूद का उपयोग किया जा रहा था, तो उन तमाम मापदंडों का उपयोग करना पड़ता है, जिससे ये सुरक्षा के लिहाज से।
बिल्कुल।
तो यहाँ पे वो मापदंडों का उपयोग नहीं हुआ, इस तरीके की जो प्राथमिक जानकारियां आ रही हैं उससे तो ये लग रहा है। अब विस्फोट हुआ है, जिला प्रशासन की प्रायोरिटी ये है कि जो घायल हैं उनको बेहतर से बेहतर उपचार दिया जाए और इस विस्फोट से लगे हुए अगर कोई और भी विस्फोटक सामग्री आसपास है उसे सुरक्षित स्थान में पहुंचाया जाए, जो लोग वहां के आसपास हैं उन्हें सुरक्षा उपलब्ध कराई जाए।
बिल्कुल।
तो अभी की स्थिति ये है, तो आज क्योंकि bemetara से काफी दूर है, राजधानी रायपुर से करीब 40 से 50 किलोमीटर दूर है, तो ऐसे में जिला प्रशासन के आसपास की टीमों को भी अलर्ट किया गया है कि अगर जरूरत पड़े तो उनको भी बुलाया जाए। तो इस तरीके की जिला प्रशासन की सूचनाएं एक दूसरे को दी जा रही हैं, अलग अलग जिलों से भी फायर ब्रिगेड की टीम को बुलाया जा सकता है। तो मौके के लिए हम भी रवाना हो रहे हैं और मौके पे क्या स्थिति है उसका NDTV में पल पल की जानकारी देंगे कि क्या अपडेट है।
बिल्कुल। हम्म।
लेकिन अभी का अपडेट यही है कि प्रशासन ने अभी इसकी पुष्टि नहीं की, लेकिन लोकल के लोग ये बोल रहे हैं कि जो इस तरीके का ये विस्फोट हुआ है उसमें कई लोग हताहत हो सकते हैं।
बिल्कुल।
लेकिन जब
अब तक प्रशासनिक किसी तरह की पुष्टि यहां पर नहीं की गई है और टीम मौके पर पहुंच चुकी है, जांच जारी है जुल्फिकार। लेकिन अगर बात की जाए फैक्ट्री के मानकों की, क्योंकि अभी आप जिक्र कर रहे थे कि कई फैक्ट्रियां ऐसे होती है कि वो मानकों का पालन नहीं करती हैं, क्या कुछ मानक होते हैं अगर कोई फैक्ट्री संचालित करता है बारूद की, और किस तरह से दिशा निर्देश होते हैं उसका पालन करना होता है?
मानक बिल्कुल साफ है कि जिला प्रशासन की तरफ से और स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से मानक तैयार किए जाते हैं कि अगर बारूद की फैक्ट्री को अगर संचालित किया जा रहा है तो उसमें पूरी तमाम सावधानी बरती जाए, क्योंकि ये बहुत ज्वलनशील पदार्थ होता है और इसे जैसे शॉर्ट सर्किट वाली जैसी स्थितियां हैं वो वहाँ पे किसी भी तरीके से ना हो और विस्फोटक सामग्री को इतना दूर रखा जाए कि वहाँ पे कोई भी ऐसा स्पार्क ना हो।
हम्म।
इसके साथ ही अगर मान लो कोई वहाँ पे जो मजदूर है, जो कर्मी है, तो उनको ये ताकीद रहती है कि कोई भी वहाँ पे सिगरेट नहीं पिएगा, बीड़ी बीड़ी नहीं पिएगा, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि छोटी छोटी सी लापरवाही होती है जिनको का एक बड़ा खामियाजा भुगतना पड़ता है।
बिल्कुल।
लेकिन जब विस्फोटक सामग्रियां हैं अगर देखें तो इनमें अगर जो आग लगने की वजह है या इसमें विस्फोट होने की वजह है, कहीं ना कहीं से स्पार्क होता है। दूसरी बात ये भी हो सकती है कि अभी जिस तरीके से पूरे देश भर में गर्मी का कहर है और बहुत ज़्यादा गर्मी है, टेम्परेचर 42 से 43 डिग्री है, तो ऐसी स्थिति में कुछ ऐसे विस्फोटक पदार्थ होते हैं कि इतनी गर्मी में भी वो आग पकड़ लेते हैं।
हम्म।
तो ये तो अब जांच का विषय होगा कि किस तरीके की चूक हुई है, लेकिन ये साफ है कि जब भी इन कोई भी बारूद फैक्ट्री स्टेब्लिश की जाती है उन तमाम मापदंडों को रखा जाता है। ये टेक्निकल एक्सपर्ट के जरिए उनको समझाया भी जाता है कि किस किस तरीके से उन्हें मापदंड को रखना है। तो सबसे पहला यही है कि जो भी वहाँ पे काम कर रहे होंगे उन्हें तमाम इक्विपमेंट के साथ वो काम करेंगे, किसी भी तरीके की लापरवाही नहीं होगी। अगर बिजली का कनेक्शन है तो बिजली के स्पार्किंग की कोई संभावना नहीं हो, अंडरग्राउंड वहाँ पे जो बिजली सप्लाई की जाती है वो हो, स्पार्किंग की किसी भी तरीके से कुछ ना हो, आसपास जो है जो कचरा इकट्ठा होता है, जिस तरीके से जिस पेड़ के पत्ते गिरते हैं और अगर गांव का इलाका है, पेड़ पौधे हैं, तो अक्सर गर्मी के समय में पत्ते गिरते हैं तो सूख जाते हैं।
हम्म
वो सूखने के बाद उनके घर्षण की वजह से भी उसमें आग लग जाती है बिना स्पार्क के। इन तमाम चीजों का मापदंड का ख्याल रखना होता है और समय समय पर उसका इंस्पेक्शन करना होता है। और अगर ये विस्फोट की स्थिति होती है तो वहाँ पे आग बुझाने की कितनी व्यवस्थाएं हैं, कितनी फैसिलिटीज हैं, क्योंकि इस तरीके के जब विस्फोट होता है तो इसमें अगर देखें तो फोम एक्सटिंग्विशर होता है आग बुझाने वाला, जो उस वो तमाम चीजें हैं। उसके साथ साथ पानी की व्यवस्था कि आग को कैसे काबू किया जाए, तो इन तमाम मापदंडों का पालन करना होता है। अब विस्फोट हो चुका है तो निश्चित तौर से कई सारी खामियां रही होंगी, जिसको लेकर पहले भी कई सारी शिकायतें होंगी।
हम्म हम्म।
अक्सर ग्रामीण लोग ऐसी शिकायतें करते हैं जब इस तरीके की फैक्ट्रियां होती हैं। लेकिन अब एक बड़ा सवाल उठा है जब ये विस्फोट हुआ है और कभी-कभी कुछ साजिशें भी होती हैं, तो हालांकि साजिशों वाला विषय नहीं है, लेकिन क्या लापरवाहियां हुई हैं, उन लापरवाहियों को जिला प्रशासन जांचेगा और जो फैक्ट्री के मालिक हैं, जो प्रबंधन है, उनसे बातचीत होगी कि वहाँ पे कितने सारे लोग काम कर रहे थे, कितने मजदूर काम कर रहे थे और अभी की शिफ्ट में कितने लोग थे। तो ये थोड़ी देर बाद स्थिति साफ होगी कि कितने लोग वहाँ पे घायल हुए हैं और कितने की कैजुअलिटी हुई है। जी
बिल्कुल, आसपास के लोग बताते हैं कि पहले भी यहाँ पर कई ऐसे लापरवाही वाले मामले देखने को मिले हैं। एक मजदूर की मौत भी हुई थी जिसके बाद मामले को दबा दिया गया था। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर प्रशासनिक लापरवाही भी देखने को नजर आ रही है कि क्योंकि पहले संज्ञान नहीं लिया गया और नतीजा ये हुआ कि बड़ा हादसा हुआ है।
बिल्कुल, अक्सर ऐसा देखने को मिलता है क्योंकि जब भी फैक्ट्रियों में देखें, छत्तीसगढ़ में बहुत सारी फैक्ट्रियां हैं और फैक्ट्रियों में इस तरीके की घटना होती है। कभी किसी फैक्ट्री में बॉयलर फट जाता है तो उसमें मजदूर की मौत हो जाती है। अब ये दूसरे तरीके का मामला है कि यहाँ पे विस्फोट हुआ है और बारूद की जो फैक्ट्री थी उस पर विस्फोट हुआ है, तो निश्चित तौर से जो आसपास लोग काम कर रहे होंगे, जो फैक्ट्री में काम कर रहे होंगे, तो उन्हें बड़ा नुकसान हुआ होगा। और अब जब जिला प्रशासन पुष्टि करेगा उसके बाद ये जरूर है कि शिकायतें इस तरीके की अक्सर आती रहती हैं कि फैक्ट्री प्रबंधन के द्वारा बहुत सारे नियमों का पालन नहीं किया जाता, जो जो मजदूर काम कर रहे होते हैं उन्हें प्रॉपर इक्विपमेंट नहीं दिए जाते हैं और तमाम कई सारी खामियां होती हैं, क्योंकि पैसे बचाने के लिए, पैसे कमाने के लिए जो फैक्ट्री मालिक होते हैं वो कहीं ना कहीं इसकी लापरवाही कर जाते हैं और जिसका एक खामियाजा होता है कि जब ये विस्फोट हो जाता है तो उसके बाद कई सारे सवाल उठते हैं और उसको लेकर प्रशासन हरकत में आता है।
हम्म।
लेकिन इस घटना के बाद निश्चित तौर से प्रशासन इसकी जांच करेगा, पूछताछ होगी कि आखिर कहाँ पे गलती हुई है, ताकि आने वाले वक्त में दूसरी इस तरीके की गलतियां या इस तरीके के विस्फोट ना हो। जी
बिल्कुल, प्रशासन के अब जांच का विषय है, जांच लगातार जारी है और जांच के बाद ही पता चलेगा कि आखिर कहां पर खामियां थी और कैजुअलिटी के बारे में भी जानकारी तभी विस्तार से सामने आ पाएगी।